वैसी जुरूरी नहीं है लेकिन वीडियो को लाइक या पर डिसलाइक कर दिया करें पहले मैं दिड्राउंड जाइंट मोवी को एक्स्प्लेइन करूंगे इस मोवी के स्टार्ट में हम तीन साइंटिस्ट को बेच पर जाते हुए देखते हैं जिनमें सेकादमी स्टेवन हमें डेड्ड जाइंट के बारे में ये स्टोरी सुनाएगा असल में इस समंदर में एक दिन पहले एक काफी बड़ा तुफान आया था जिसकी वजह से एक डेड्ड जाइंट बीच पर आ गया था और अब साइंटिस्ट खुद बीच को विजिट करने का डिसाइड करते हैं जहां वो खुद उस जाइट को अपनी आँकों के सामने दीख रही थे जिसके बारे में वो काफी बार सुन चुके थे उस जाइट को देखने के लिए बहुत सारे लोग आई हुए थे वहां पर लेकिन कोई भी उसे टच नहीं कर रहा था क्योंकि सारे उसे डर रहे थे अब यहां पर स्टीवन और उसके आदमी अंदासा लगाते हैं कि शायद उसका वेट 80 तन के करीब होगा स्टीवन उनसे कहता है कि जाइट के बारे में मैंने यह सुना है कि इनकी एज का अंतासा लगाना बहुत मुश्किल है पर स्टीवन उसके नोस और लिप्स को दिखते हुए कहता है कि यह एक यंग जाइट था वो तीनो साइटिस्ट उस जाइट की बाड़ी की आसपस कड़े होकर उस पर रिसर्च कर रहे थे स्टीवन इस दोरान उसके हाथ के पास जाता है जो कि तलाब की लुग दे रहा था यानि उसका हाथ इतना बड़ा था कि पानी जमा होने की बाद वो एक तलाब बन गया था जिसमें छोटे-छोटी मचलियां तैर रही होती है स्टीवन का कहना था कि इस जाइट की साइज से भी ज़दा हैरान कर देनी वाली बात तो यह है कि यह जाइट अभी तक एक्जिस्ट करती है और वो बीच पर खड़े हुई लोगों को जाइट से कंपेर करती हुए कहता है कि यह तो जाइट की चोटे-चोटे अनकंप्लेट कॉपीज है अभी स्टीवन उसे देखकर हैरान हो ही रहा था कि तबी उसकी एक उलीग उस जाइट की बाड़ी पर चड़ जाती है और वहां मुझूद वो सब लोगों को बताती है कि यह बिल्कुल सेफ है तबी सुनकर वो सब लोग जल्दी से उस जाइट की बाड़ी पर चड़ जाते हैं और ऐसा करकी वो लोग काफी खुश हो रहे थे कोई उस जाइट की बाड़ी पर जम कर रहा था तो कोई खेल रहा था लेकिन स्टीवन ना तो उसे टच करता है और ना ही उस पर चड़ता है दूसरे तरफ उसकी कुलीक उस जाइट के बारे में नोर्स बना रहे थे और जैसे जैसे टाइम गुजरता जा रहा था वहां उस जाइट से खेलने के लिए लोग कम होते जा रहे थे क्योंकि सब लोग अपने अपने घर जा रहे थे फिर तीन दिन के बाद स्टीवन दुबारा यहां पर आता है क्योंकि उसका उस जाइट में इंटरस्ट बढ़ गया था तो आज वो जाइंट के पास देर तक रुकने का इरादा करता है तकि जाइंट के पास कोई भी ना हो लेकिन जैसे ही वो जाइंट के पास आता है तो वो दिखता है कि जाइंट डिके होना स्टार्ट हो गया है और उसका हर एक body part काफी अजीब दिख रहा है अब यहाँ वो giant के कान पर एक लड़की को देखता है जो उस giant के कान को as a chair use कर रही थी Stephen notice करता है कि giant के face से उसकी youthful look खतम हो गई है यानि अब वो जवान नहीं दिख रहा तब वो अंदाजा लगाता है कि समंदर में बहुत अर्सा रहने की वज़े से उसके tissues खराब हो गए है जिसकी वज़े से उसकी body काफी जल्दी खराब हो गई है Stephen giant के face पर एक insect देखता है जो के उसके मूँ में जा रहा था अब Stephen सोच रहा था कि insect के उसकी मनजल तक पहुचने से पहले ही ये giant decay हो जाएगा और अब Stephen बहुत ज़दा हिमत करके उस giant के उपर चड़ता है अब giant की चस्ट पर चड़ने की बाद वो giant की बाजु को देख रहा था जो बिलकुल decay हो चुका था और कुछ बचा हुआ parts, insects और बाकी birds खा रहे थे यहाँ अब उसकी आँखों के उपर अब एक अजीब सा cover आ गया था जो कि उसकी eyes को भी एक तलाब जैसी look दे रहा था फिर Stephen उसकी आँखों में अपना shadow देखता है और सोचता है कि इस giant के decay होने की तकलिफ उस तकलिफ से कम है जो से तनहाई ने दी है, इसके बाद वो यहाँ से चला जाता है पि next time जब Stephen उस giant के पास जाता है तो देखता है कि उसकी arms और legs decay हो चुके हैं और अब वो उसकी body को गोर से देख रहा था जहां पर giant की body की insult की जा रही थी और insult करने वाले कोई और नहीं बलके इनसान ही थे अब हलांकि ये giant भी तो इनसान की तरह का ही एक creature था फि next day Stephen जब दुबारा से उस giant के पास आता है तो वो देखता है कि उस giant का तो सर भी उतार दिया गया है और birds और insects उस giant को खा रहे हैं अब सर के बगएर उसकी body इनसानों जैसी बिलकुल भी नहीं लग रही थी अब इसी के साथ इस Stephen और इस dead body का relation भी कम हो रहा था जो कि इस dead body नहीं बनाया था पिर इसके बाद वो काफी दिनों तक बीच पर नहीं आता फिर काफी हफतों बाद जो वो बीच पर आता है तो ये देखकर वो काफी हरान हो जाता है कि अब उसके पास कोई भी ऐसी चीज़ बाकी नहीं रही जिसकी वज़ा से वो इनसान लगे और वहाँ पर जो बाकी रह गया था वो उस इनसान का डिकेट गर्ट था और अब उन सब लोगों का उस जाइंट पर से इंटरस्ट खतम हो गया था अब इवन काफी महीने गुजर जाते हैं और लोग तो अब जाइंट की एंटरे को भी भूल जाते हैं क्योंकि स्टीवन की मताबिक जाइंट की हड़ियों से बने ये डेकुरेशन ज्यादा अच्छी हैं उन यादों से जो स्टीवन के दिमाग में हैं अब यहाँ पर उस जाइंट के कुछ बोड़ी पार्स को सरकस में भी रखा गया था और अब साइंटिस्ट का कहना था कि जिस जिसने भी उस जाइंट को देखा है वो उसे मॉस्टरे समझते थे जो कि मर चुका था लेकिन वो जाइंट उसके लिए आज भी जिन्दा था वो लोगों से सीखता है उन्हें सिखाता है लेकिन पिर जब वो इस दुनिया से चला जाता है तो लोगों से भूल जाते हैं इवन दिन महीनी साल गुजर जाते हैं लेकिन कोई उसे याद नहीं गरता सेम ऐसे ही जैसे हमने इस मॉवी में देखा कि कैसी एक जाइट आया और सबके ट्रेक्शन बन गया लेकिन फिर वो ही बात देन महीने साल गुजर गई लेकिन किसी को वो याद नहीं रहा असल में यही इनसान की जिंदगी का करवा सच है कि जब तक कोई इनसान जिंदा रहता है तो लोग उसे याद रखते हैं लेकिन अगर वो ही इनसान मर जाए तो थोड़े ही दिन बात लोग उसे बुला देते हैं और अब मैं एक्स्प्रेइन करूंगी आईसेज मूवी को इस मूवी के स्टार्ट में हम एक कपल को दिखते हैं जोग एक नियू अपार्टमेंट में शिफ्ट हुए थे उनमें से आदमी जिसका नाम रोब था वो अपने घर में कुछ समान लाते हुए नजर आता है में वाइल उसकी वाइफ गेल घर में समान सेट कर रही होती है गेल को अपने इस नियो अपाटमेंट में एक पुराना फ्रिज नजर आता है जो कि लैलोट इस घर में छोड़ गया था अब गेल उस अगली फ्रिज से परेशान थी पर रोब उसे कहता है कि पुराने टेकनोलोजी में जरूर कुछ अमेजिंग होता है जिस पर गेल टॉंट अब जैसे ही रोब फ्रिज में आइस लेने जाता है तो उसे फ्रिज आइस चंक से ढगा हुआ नजर आता है फिर आखिर वो बड़ी मुश्किल से एक क्यूब निकाल कर अपनी ड्रिंक में डालता है वो दोनों मिलकर बैठते हैं और उपने नए घर की कुशी को सेलिब्रे आइस क्यूंब में फ्रीज देखते हैं वो दोनों क्रिज को देख कर काफी हरान और कंफ्यूस्ती क्यूंकि वह बहुत चोटी थी वह नौटिस करते हैं इस चोटी सी क्रिजश को हंट किया गया है क्यूंकि उनने उसकी बॉड़ी में स्पीर्स यनि नेजह नजर आते हैं तो यहां पर रिवील होता है कि इस फ्रीच की अंदर एक पूरी मिडल एच सिविलाइशन वर्क कर रही है। फ्रीच के अंदर टाइम बहुत तेजी से गुजर रहा था, यहां का एक सेकंड गुजर रहा था, तो वहां की हफतों गुजर रहे थे। अब यह देखकर वो दोनों हस्बिंट वाइफ काफी हैरान थे और वो यह भी सोच रही थे कि ऐसा पॉसिबल कैसे हो सकता है। इंडस्ट्रियल एज में चेंज हो गया है, वो भी सिरफ इतने से ही टाइम में, क्यूंकि वो सिरफ थोड़ी ही देर के लिए फ्रिच से दूर हुए थे, लेकिन उस शेहर में तो सद्या मुजर गई थी, और अब उनके दीखती ही देखती ही देखती ही वहां पर कुछी मि पर कर गूफ फ्रीजर की अंदर ही उनी के बारे में बात करते हुई देखते हैं, वो कह रहे थे कि हम इन दो पागल जाइंट्स को हर रोज देखते हैं, और हम उस ब्रोकली को भी देखती देखते थे गई हैं, जो गेल के डांदों में नजर आ रही थी, और अब उनके दे वो लोग काफी गोर से देख रहे थे, रोब अब इस एज को देखकर सरप्राइस था और सोच रहा था कि अगर ये हमारी दुनिया से रिजेंबल करता है, तो इस मॉडरन एज की बात क्या होगा, और इतनी ही दिर में वो वहाँ पर एक लाइटिंग अपजेक्ट को देखत जाते हैं, तब रोब हैरान होता है कि ये क्या चीज़ है और वो उसे देखने के लिए करीब जाता है, इसके बाद वो जोड़दार जटकी से दूर गिरता है, अब गेल उसकी हेल्प के लिए उसके पाज जाती है, और उसका फेस जला हुआ देखती है, जिस से उनको अंद तक फ्रिज को खोल कर नहीं देखा था कि वह और खतम हो गई है या फिर नहीं अब रोब कहता है कि हमें उस फ्रिज को तुबारा कोलना चाहिए लेकिन इस बार वो शायद डर रहे थे वो वहां पर सब कुछ खतम हुआ देखने से डर रहे थे लेकिन जब वो फ्रिज खूलत इस सिटी को काफी अच्छा लुक दे रही थी इसके बाद वो सिटी एक पिरामिट स्ट्रक्चर में चेंज हो जाता है जिससे बहुत सारी लाइन्स कनेक्ट कर रही थी अब रोब और गेल को लग रहा था कि सब लोग इस पिरामिट में रहते हैं इसके बाद सिटी का वो प का पार्ट लग रहा था और वो स्पार्क किसी फायर फ्लाइस जैसे लग रहे थे इसके बाद वो स्पार्क्स दुबारा जमा होकर फ्रीजर में चले जाते हैं पिर एकदम से सब कुछ गाइब हो जाता है से देकर वो लो काफी कन्फ्यूज हो जाते हैं रोब को लग रहा जिसमें उन्होंने पास, प्रेजन्ट और फ्यूजर को भी उब्जर्फ कर लिया था नेक्स्ट मॉर्निंग वो कपल अपने नॉर्मल लाइफ स्टार्ट करता है पर अबे भी उनके जहनों में कल के बारे में कुछ सवालात थे और अब वो सिस्पेंस में दुबारा से फ्र असल में ये मोवी हमें इस दुनिया की क्रियेशन, एवलोशन और एंडिंग का कॉंसेप्ट देती है जिसमें इनसान की नैच्रल हैबिटेट से मौडरन एज तक का सफर बहुत अच्छे से एक्स्प्रेन किया गया है इस टोरी में वो फ्रिज जहां हमें मैनकाइन की एज क कॉंसेप्ट देता है वही वो कपल हम इनसानों के बिहेविर को शो करता है यानि जब फ्रिज में वोड शुरू हुई तो उन लगों ने फ्रिज को बंद कर दिया और अपने आप में ही बीजी हो गए और यह जिस इनसान की दुनिया को लेकर के लेस्टनस को शो करती है और